थर्टीन नंबर सम में बोला है find equation of the line passing through the point two two. एक लाइन है जो टू टू पॉइंट से पास कर रही है एंड कटिंग ऑफ इंटरसेप्ट, जो इंटरसेप्ट वो कट करती है ऑन द एक्सिस, एक्सिस के ऊपर उनका सम नाइन है। हमें मालूम है कि जो हमारी एक्स एक्सिस होती है ये वाली, उसके ऊपर कोई भी अगर पॉइंट लेना होता है तो हम उसे ए और ज़ीरो की फॉर्म में लेते हैं, और जो पॉइंट हमने वाई के ऊपर लेना होता है वो हम पॉइंट ज़ीरो कॉमा बी पे लेते हैं, है ना, ऐसा लेते हैं। अब उन्होंने क्या बोला है कि जो एक्सिस पे कट कर रहा है उनका सम नाइन है, मतलब ए प्लस बी कितना है हमारे पास, नाइन है। ठीक है, हमने इक्वेशन निकालनी है लाइन की, जिस लाइन की ये बात कर रहे हैं। एक तो लाइन उन्होंने बोला है कि वो टू टू से पास कर रही है और उनका जो एक्सिस इंटरसेप्ट का जो सम है वो नाइन है, तो हमने कर लिया। तो सबसे पहले जर्नल इक्वेशन देखें, इंटरसेप्ट फॉर्म की जर्नल इक्वेशन की है। हमने बेसिक वीडियो में किया था, आपको अगर याद हो, कि जो डबल इंटरसेप्ट होता है, उन्होंने बोला ना एक्स और वाई डबल है, है ना, दोनों का दिया है, तो हम ये वाली यूज़ करने वाले इक्वेशन, ये वाली जर्नल इक्वेशन यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले यही लिखते हैं x over a plus y over b is equal to one. तो जनरल फॉर्म क्या है, x over a plus y over b is equal to one. ये हमारी जनरल इक्वेशन है। कुल मिला के हमने करना क्या है, ए और बी की वैल्यू ही निकालनी है। यहाँ पे फिल कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। हमें ये मालूम है कि वो टू टू से पास कर रही है, ये पता है ना। अगर ये टू टू से पास कर रही है तो मतलब ये जो पॉइंट है ये लाइन के ऊपर ही होगा। अब लाइन के ऊपर जो पॉइंट होते हैं वो एक्स और वाई की फॉर्म में ही होते हैं ना, है ना। तो इसका मतलब ये वैल्यू हमारे पास एक्स की है और ये वैल्यू हमारे पास वाई की है। इस जनरल इक्वेशन में फिल करें, ठीक है। तो आपने यहाँ पर लिखना है सबसे पहले fill the point on the line, ऐसा लिखना है पहले। फिर लिखने के बाद ये लिखा एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी टू है, वाई की वैल्यू कितनी टू है, यहाँ पर किया तो बना two over a plus two over b की वैल्यू यहाँ से निकाल लें, यहाँ से निकल आएंगी ना बी की वैल्यू। बी की वैल्यू कितनी आ रही है, नाइन माइनस का ए, बी की वैल्यू ये आ गई, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लो, ये बना नाइन माइनस का ए इज इक्वल टू वन। इसको सॉल्व करते हैं, इसको एलसीएम करें तो एलसीएम करें, ये बना eighteen minus two a plus two a is equal to, इन्हें नीचे ने आपस में मल्टीप्लाई होना था तो ये क्या बनेगा nine a minus a square. जो नीचे वाला रिजल्ट आएगा उसको उसके बाद वन के साथ भी मल्टीप्लाई करना है, तो हमारे पास ये क्या, क्या बन रहा है नाइन ए माइनस का ए स्क्वायर। ये तो कैंसिल हो रहा है। अब ये एटीन को दूसरी साइड शिफ्ट कर लो, ये बना nine a Minus a square minus eighteen is equal to zero. इसको थोड़ा सा सिस्टमेटिक ऑर्डर में लिखें, ये बना माइनस का ए स्क्वेयर प्लस का नाइन ए माइनस का eighteen is equal to zero. अब इनमें से माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन ले लेते हैं। जब माइनस आपने कॉमन लिया तो ये ए स्क्वेयर प्लस का और माइनस का नाइन ए हो जाएगा और प्लस का eighteen is equal to zero हो जाएगा। अब ये बन रही है हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको सॉल्व करना तो आपको आता ही है। मिड टर्म स्प्लिट करते हैं तो इसके फैक्टर बनेंगे ए स्क्वेयर आता है ना, minus six a minus three a plus eighteen is equal to zero. Mid term split कर ली। अब इसको सॉल्व करो, ए कॉमन निकला है तो ए माइनस का सिक्स ऐसे ही, और इसमें क्या है, इसमें हमारे पास थ्री कॉमन निकला है, माइनस का थ्री, तो माइनस का थ्री कॉमन निकल गया, ए माइनस का ये एटीन के कौन से नंबर पे आता है, सिक्स पे, तो इज इक्वल टू ज़ीरो। तो हमारे पास ए माइनस थ्री जो ब्रैकेट के बाहर है वो एक बार, जो अंदर है वो एक बार, और उसके बाद दोनों को अलग अलग लिखना होता है। तो ए की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, एक तो थ्री आई और दूसरी ए की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, सिक्स। अच्छा, ए की वैल्यू अब दो आई है, इसका मतलब बी की वैल्यू भी दो ही आएगी। तो इस जो ए की वैल्यू आपने निकाली है इसको इसमें फिल कर लो, आपकी बी की वैल्यू भी आ जाएगी, है ना। बी की वैल्यू भी लानी है ना, तो ए की वैल्यू यहाँ पे एक बार कितनी फिल करनी है हमने, थ्री, और एक बार कितनी फिल करनी है, सिक्स। तो कर लेते हैं। तो जो रिजल्ट है, सबसे पहले मैं एक नी, आ, इसे एक मैं एक बार नीचे लिख लेता हूँ रिजल्ट जो हमारे पास है। रिजल्ट है हमारे पास b is equal to nine minus का ए, ये रिजल्ट है। इसमें जब ए हमने थ्री फिल किया, ए की वैल्यू जब आपने थ्री फिल की तो आपके पास बी की वैल्यू कितनी आई, इसमें बी की वैल्यू है सिक्स, ठीक है। जब आपने इसमें ए की वैल्यू को सिक्स रखा तो आपके पास बी की वैल्यू कितनी आई, थ्री, ठीक है। ये दो वैल्यूज आई है ना। तो अब जनरल इक्वेशन में चलो। जनरल इक्वेशन हमारे पास ये थी, ये वाली है ना। इसमें अब ए और बी की अलग अलग वैल्यू रख लो, रिजल्ट है। तो कुल मिला के ये भी दो ही बनेगी, है ना, क्योंकि दो दो वैल्यू है हमारे पास इसमें अब ए और बी की। अब ये हमारे पास क्या बना, x over three plus y over six is equal to one, जब मैंने ये वाले फिल किए। उसके बाद दूसरा x over six plus y over three is equal to one, जब मैंने ये वाले फिल किए। कुछ टीचर इसको यहीं पे ही छोड़ देते हैं, कुछ टीचर इसको आगे भी सॉल्व करते हैं। आगे कैसे, बस एलसीएम है, six x plus three y is equal to कितना बना, एटीन। इधर three x plus six y is equal to eighteen.
कुछ टीचर इसके आगे भी सॉल्व कर देते हैं, थ्री को कॉमन उड़ा देते हैं। जब थ्री को कॉमन उड़ा दिया तो यहाँ पर यहाँ पर बचा two x plus y is equal to six, और यहाँ से अगर थ्री को कॉमन लेते हैं तो x plus two y is equal to six. तो ये दो लाइंस की इक्वेशन है जो हमारे क्वेश्चन को सेटिस्फाइड करती है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझना है, इसमें दो बातें बोली हैं। Find the equation of line through the point zero two. एक लाइन है जो जीरो टू से पास हो रही है and making an angle two pi over three with the positive x axis. अच्छा, वो लाइन एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन में टू पाई ओवर थ्री का एंगल भी बना रही है। इमेजिन करो, ये देखो, ये हमारे पास एक्स एक्सिस हुई और ये हमारे पास वाई एक्सिस, और ये वो लाइन है जो एक्स एक्सिस की पॉजिटिव मतलब इधर वाली साइड टू पाई ओवर थ्री का एंगल बना रही है, और ये लाइन जीरो टू से पास भी कर रही है। ठीक है, लाइन क्या है, जीरो टू से पास भी कर रही है, तो मान के चलो यहाँ पे है, वैसे मानना ही अपने, ठीक है, यहाँ पे है, इससे पास कर रही है। Also find the equation of line, ये आगे की बात है, ठीक है, इसको बाद में पढ़ते हैं, पहले यहाँ पर इतना काम करते हैं। इस लाइन की भी तो निकालनी है ना, तो इस लाइन की इक्वेशन आपको आती है, आपको मालूम है कि हमें जब स्लोप गिवन हो, अब यहाँ पे स्लोप जो है थीटा की फॉर्म में है, इसे पहले नॉर्मल में बना लेते हैं। अब हमारे पास थीटा कितना है, वो कितना है टू पाई ओवर थ्री, और जो जो स्लोप होती है वो क्या होता है, टेन थीटा होती है, tan theta is equal to two pi over three. अब टेबल पर टू पाई ओवर थ्री की तो वैल्यू मालूम ही नहीं है, टेन की मालूम नहीं है ना, तो इसको हम ब्रेक डाउन कर लेते हैं। इसको हम ऐसे लिख लें, टेन थीटा पाई माइनस का पाई ओवर थ्री, इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, यही बनने वाला है। जब आप इस फॉर्म में लिखते हो तो ये रेंज फॉर्मूले में बन जाता है। ये क्या बना, टेन 180 डिग्री, पाई 180 होता है ना, माइनस थीटा, ये फॉर्मूला बना, वो क्या होता है हमारे पास, माइनस का टेन थीटा, ये फॉर्मूला बन गया हमारा, ट्रिग्नोमेट्री वाले चैप्टर में किया था। तो इसके अकॉर्डिंग इसको इसको कंपेयर करें तो हमारे पास ये फिर क्या बना, ये बना माइनस का टेन पाई ओवर थ्री, ये बन गया ना। अब पाई ओवर थ्री की वैल्यू आपको टेबल पर मालूम है, चेक कीजिए, पाई ओवर थ्री, ये रहा पाई ओवर थ्री, टेन कितना होता है, अंडर रूट थ्री, तो फिल कर लो तो क्या बना, माइनस का अंडर रूट थ्री, ये हमारे पास क्या आई, स्लोप आई नॉर्मल फॉर्म में। अब हमें ये भी दिया है कि ये जो जिस लाइन की स्लोप आई है वो किस पॉइंट से पास कर रही है, जीरो टू से। तो जब हमारे पास लाइन की स्लोप गिवन हो, और वो पॉइंट गिवन हो जिससे वो पास करती है, तो जनरल इक्वेशन क्या थी, अब तो याद होगी, y minus y one is equal to m x minus x one, ये थी ना। अब एक्स वन ये और वाई वन ये, m अब ये भी निकाला, फिल कीजिए तो क्या बना, y माइनस वाई वन मतलब two is equal to m minus का under root three x minus x one, तो ज़ीरो ही है, तो ऐसे ही सॉल्व करो तो ये बना y minus two is equal to minus under root three x. इसको जब इधर उधर करोगे तो ये बनेगा under root three x plus y plus two is equal to zero. ये आ गई उस लाइन की इक्वेशन जो यहाँ तक हमने पढ़ी थी, यहाँ तक। चलो ये तो निकले, आगे बढ़ते हैं। Also find the equation of line, इसके साथ साथ उस लाइन की इक्वेशन भी निकालो जो क्या है, पैरेलल टू इट, इसके पैरेलल है, इसके पैरेलल मतलब ऐसे ही होगी फिर, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही चलती होगी, पैरेलल है। And crossing the Y axis at a distance, Y axis को कट कर रही है कहाँ पे, टू यूनिट पे। अच्छा यहाँ पे टू यूनिट, तो बिलो द ओरिजिन मतलब माइनस का होगा, यहाँ पे एक्स का कोऑर्डिनेट जीरो और इसका क्या है माइनस टू, क्योंकि वाई वाला माइनस में होता है नीचे। अब यहाँ पे एक मैंने आपको बेसिक वीडियो में बताया था कि जब दो लाइन्स एक दूसरे के पैरेलल होती हैं उनकी स्लोप एक जैसी ही होती है, उसकी स्लोप जो है वो सेम ही रहती है क्योंकि वो पैरेलल है। इसका मतलब ये जो नई लाइन आई है अब इसकी स्लोप भी फिर क्या हुई, ये भी हमारे पास माइनस का अंडर रूट थ्री ही हुई। अब ये इस पॉइंट से पास कर रही है, जो वो पीछे वाली थी वो हमारे इस पॉइंट से पास हो रही थी जीरो टू, अब ये किससे पास हो रही है, इससे, बस पॉइंट ही बदलना है, पॉइंट ही बदलना है, ये एक्स वन हो गया और ये वाई वन हो गया। जनरल इक्वेशन यही लगेगी, स्लोप भी यही लगेगी, तो फिल कर दो y माइनस वाई। अब नई की बात कर रहे हैं, वाई वन कितना है यहाँ पे, माइनस का टू, तो पॉजिटिव हो गया, is equal to minus under root three, slope तो सेम ही है, एक्स माइनस एक्स वन वो क्या है, जीरो है, एक्स वन इसका क्या है, जीरो। बस इसको सॉल्व ही करना है, रिजल्ट है। तो किया y plus two is equal to minus under root three x, इनको इधर उधर किया तो ये बन गया हमारे पास y प्लस टू, इसको मैंने अंदर शिफ्ट कर लिया, बन गया under root three x is equal to zero. अब क्योंकि पहले x का कोऑर्डिनेट लिखते हैं फिर y का और उसके बाद constant term is equal to zero, तो ये हमारे पास नेट रिजल्ट है। फिफ्टीन नंबर सम, इसमें बोला है the perpendicular from the origin to a line meet at it at the point एक परपेंडिकुलर है जो ओरिजिन से चलकर लाइन के ऊपर बना है और जहाँ पे लाइन पे बना है वो हमारे पास इस पॉइंट पे बना है। तो मतलब ये हमारे पास लाइन है और ये परपेंडिकुलर ऐसे होता है, है ना। ये जो जहाँ पे मिला है वो पॉइंट क्या है, माइनस का टू नाइन। ये चला कहाँ से, ओरिजिन से, मतलब यहाँ से चला है तो ओरिजिन जीरो जीरो होता है, ठीक है। Find the equation of line. अच्छा, इस लाइन की इक्वेशन निकालनी है, इस लाइन की, ये जो लाइन इसको मान लो एन पॉइंट और इसको मान लो एस पॉइंट। हमने एन एस की जो लाइन है उसकी इक्वेशन निकालनी है। अब आपको याद है कि जो एक लाइन दूसरे के परपेंडिकुलर होती है उनकी स्लोप का प्रोडक्ट क्या होता है, माइनस वन। स्लोप का प्रोडक्ट क्या होता है, माइनस वन। मतलब मान के चलो इसकी जो स्लोप है वो एम वन है, इसकी जो स्लोप है वो क्या है, एम टू। एक रिलेशन तो पता है कि M one multiply M two कितना होता है, माइनस का वन होता है, यही होता है ना। अब ये देखो, ये जो एन एस लाइन है वो same minus two nine point से भी पास कर रही है ना, क्योंकि वो इसी, इसी का ही तो है। हमने क्या है, बस इसकी स्लोप निकालनी है एन एस की। रिलेशन तो हमें मालूम ही है कि अगर कोई लाइन किसी पॉइंट से पास करे और उसकी अगर हमारे पास स्लोप गिवन हो तो हम उस लाइन की इक्वेशन हम अभी जो जो पीछे बरता है, पीछे यूज़ किया है हमने, उसी से ही निकाल सकते हैं। Y minus Y one is equal to M X minus X one. इसकी सहायता से हमारे इक्वेशन निकलेगी इस लाइन की, एन एस लाइन की। इसके लिए हमें एक तो पॉइंट चाहिए, पॉइंट तो मालूम ही है, ये एक्स वन है और ये वाई वन है, ये तो मालूम ही है। इसके लिए स-, और हमें इसकी स्लोप भी चाहिए, अब वो निकालनी है, वो निकलेगी हमारी इस एम वन, ये जो एम वन पहली लाइन की स्लोप है, इसकी सहायता से। अब ये जो एम वन वाली जो लाइन है, मतलब स्लोप जिसकी एम वन है, वो दो पॉइंट से पास कर रही है, है ना, दो पॉइंट से पास कर रही है, एक तो जीरो जीरो और माइनस टू नाइन। अब जब कोई लाइन दो पॉइंट से पास करती है तो उसकी स्लोप कैसे निकालते हैं, उसका फॉर्मूला भी तो है ही हमारे पास। अब जब कोई लाइन दो पॉइंट से पास करती है उसकी स्लोप यानी एम, इसको हमने एम वन से लिखा है, कैसे निकलती है, Y two minus Y one over X two minus X one. हमने exercise 10.1 में किया था। तो इसके अकॉर्डिंग ये फिर मान लो एक्स टू और ये मान लो Y two, X one Y one तो यही है। तो स्लोप क्या आई, M one is equal to Y two zero minus Y one nine over X two कितने, जीरो माइनस एक्स वन, तो वो माइनस का टू ऐसे। तो कुल मिलाकर एम वन कितना आ रहा है हमारे पास, माइनस का नाइन ओवर टू। ये तो आ गई ऊपर वाली लाइन, ये जो वाली है, इसकी स्लोप कितनी आई, माइनस का नाइन ओवर टू। इस रिलेशन में फिल कर लो, हमें दूसरी की भी पता चल जाएगी। दूसरी लाइन की स्लोप हमने एम टू मानी है ना, तो इसमें फिल कर लो एम वन की वैल्यू, तो क्या बनेगा, माइनस का नाइन ओवर टू Multiply m two is equal to minus का वन। सॉल्व करो तो ये बना माइनस का nine m two over two is equal to minus का वन। क्या बना? माइनस का nine m two is equal to minus का टू। इसको सॉल्व किया तो क्या आ रहा है? M two is equal to two over nine. लो भी स्लोप हमें मालूम है, पॉइंट हमें मालूम है जिससे वो पास कर रही है, इसमें फिल कर लो, लाइन की इक्वेशन आ जाएगी। तो कर लेते हैं। अब बात कौन सी है, आसान सा है, y माइनस वाई वन। अब वाई वन आप चेक कीजिए, वहाँ पे वो था हमारे पास nine is equal to m, m की वैल्यू अब हमारे पास कितनी आई है, two over nine multiply x minus x one, x one हमारा वहाँ पे माइनस का टू था तो ये बन गया प्लस का। एक बार मैं भी चेक कर लूँ, हाँ ये माइनस टू और नाइन है, स्लोप टू और नाइन, हाँ सही है, बस सॉल्व कर लो। तो ये नाइन इधर मल्टीप्लाई हो जाना इनके साथ, तो ये बन गया नाइन वाई माइनस का एट्टी वन, टू ने इनके साथ मल्टीप्लाई हो गया तो टू एक्स प्लस का फोर, इसको करते हैं इधर उधर, ये बना टू एक्स माइनस का nine y plus eighty one plus four is equal to zero, तो ये बना two x minus nine y plus eighty five is equal to zero. तो ये नेट रिजल्ट है। सिक्सटीन नंबर सम आपको ध्यान से समझना है। इसमें बोला है the length L in centimetre of a copper rod is a linear function of its Celsius temperature C. Linear function सबसे पहले वो समझो क्या होता है। लीनियर फंक्शन होता है कि जैसे मान लो हमारे पास L is equal to C है, ऐसा है। लीनियर फंक्शन का मतलब ये है कि अगर हम C की वैल्यू बढ़ाएँ तो L की वैल्यू भी बढ़ेगी, अगर हम L की वैल्यू बढ़ाएँ तो C की वैल्यू भी बढ़ेगी। जब ऐसा कुछ होता है तो वो हमारे पास लीनियर फंक्शन होता है, ठीक है। इन एन एक्सपेरिमेंट इफ कहना कोई एक्सपेरिमेंट हुआ है जिसमें जो रॉड की लेंथ है वो ये नोट की गई, जब हमारे पास जो टेम्परेचर था वो इतना था। जब फिर आगे बोल रहा है कि जब रॉड की लेंथ इतनी नोट की गई तो हमारे पास टेम्परेचर इतना था, हमने जो एक्सप्रेस करना है जो एल का रिजल्ट आएगा वो सी की फॉर्म में आए। हमने कुछ ऐसा रिजल्ट आना है, लाना है कि जो एल होगा वो इक्वल आए सी के, मतलब कुछ बने, ऐसा कुछ बने, <clears throat> ठीक है, होगी बात क्लियर में। तो वैसे तो हमें मालूम ही है कि साइंस का क्वेश्चन है ये, अगर हम मेटल का टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसकी लेंथ भी बढ़ती है। ये थर्मल एक्सपेंशन वाला चैप्टर है आपकी फिजिक्स क्लास का, जो साइंस वाले स्टूडेंट है उनको मालूम होगा, उसमें पढ़ा होगा आपने। तो चलो अब हमने क्या करना है, हमने जो एल का रिजल्ट है वो सी के कुछ फॉर्म में लेकर आना है। मुझे गिवन क्या है, सबसे पहले मैं लिखता हूँ। मेरे पास एल जब one two four point nine four two है तब मेरे पास सी की वैल्यू ट्वेंटी है। उसके बाद जो मेरी एल है वो जब मेरे पास one two five dot one three four है तो सी की वैल्यू मेरे पास वन टेन है। इसको अगर मैं ग्राफ पे बनाकर देखूं, इसको मैं अगर ग्राफ पे बनाकर देखूं इसको मान लो सी और इसको मान लो एल, क्योंकि हमने एल और सी का निकालना है, अब एक्स वाई नहीं ले लेना, ठीक है। तब सी मेरे पास मान के चलो यहाँ पे वन टेन और यहाँ पे मान के चलो ट्वेंटी, और एल मेरे पास मान के चलो यहाँ पे वन टू फोर और यहाँ पे वन टू फाइव है। तो फिर मेरी जो लाइन है वो इस टाइप से बन रही है, यहाँ पे आ रही है वो ट्वेंटी टू फोर फाइव ऐसा कुछ, और यहाँ पे ये आ रही है one ten comma one two five ऐसा कुछ आ रही है, ठीक है। डॉट साथ में वो भी आपने लिखने हैं, ये डेसिमल वाले भी लिखने हैं। अच्छा, हमने करना क्या है, एल का रिजल्ट कुछ सी में लेकर आना है। तो ये देखो हमारे पास अगर हम इसकी लाइन की इक्वेशन निकाल लें तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। जब कोई लाइन दो पॉइंट से पास करती है तो उसकी इक्वेशन हम कैसे निकालते हैं, वो फॉर्मूला में मालूम है, y minus y one is equal to y two minus y one over x two minus x one multiply x minus x one, ये है ना उसका फॉर्मूला। अब यहाँ पे जो ये हमारी y और ये जो x है, अब ये c और l की फॉर्म में है। ये पॉइंट तो आपको वैसे ही जैसे होता है एक्स वन ये और ये वाई वन और ये एक्स टू और ये वाई टू, <clears throat> ठीक है, ये तो ऐसे ही है। Y को हम क्या ले रहे हैं, L, मतलब L माइनस वाई वन। अब वाई वन हमारे पास ये, मतलब यहाँ पे देख लो, ठीक है, पूरा लिखा हुआ है ना, वाई वन ये और वाई टू ये, ये एक्स वन और ये एक्स टू, ठीक है, फिल कर लो। Y one one two four dot nine four two, Y two one two five dot one three four minus Y one one twenty four dot nine four two over X two one ten minus X one twenty multiply. अब एक्स की जगह पर हमने क्या ना C, C minus X one कितने ट्वेंटी, <clears throat> बस इसको सॉल्व करो तो बना L minus one two four dot nine four two is equal, इसको ऊपर माइनस करोगे तो आपका बनेगा nine decimal one nine two over ninety multiply C minus twenty. इसको दूसरी साइड शिफ्ट कर दो तो ये बनेगा L is equal to zero dot one nine two over ninety multiply C minus twenty और इधर आकर प्लस कौन है, plus one two four dot ninety two. तो उन्होंने क्या बोला था कि आपने एल का रिजल्ट कुछ सी की फॉर्म में लेकर आना है। तो ये देखो सी इंक्लूड हो रहा है ना, इसमें सी आ रहा है, तो यही हमारा रिजल्ट है।